रागिनी उसे एकटक निहारते हुए उसका चेहरा सहलाकर उसे चूमने की कोशिश करती है। ये देख रौनक एक झटके में रागिनी को गोद से गिरा देता है।
हाँ? ए, ये क्या कर रही हो तुम? तुम आखिर हो कौन? अरे मैडम, मैं तुमको नहीं जानता वानता। तुम तो ज़बरदस्ती मेरे मुँह लग रही हो यार।
देव, तुम लौट आए, पर तुम आए कैसे? मैंने तो अभी तक बदला लिया भी नहीं। माँ तो अभी भी ज़िंदा है, पर तुम लौटे कैसे? तभी आसमान से बिजली कड़कती है और नागराज सफ़ेद शक्ति के द्वारा वहाँ प्रकट हो जाते हैं।
What the hell आखिर ये सब क्या चल रहा है? एक के बाद एक लोग आए जा रहे हैं।
सफ़ेद अंकल सफ़ेद अंकल, आप तो आसमान से आए हो, मुझे भी आसमान में ले जाओ ना।
ये सुनते ही नागराज मुस्कुराते हुए मिली को उठाकर अपने कंधे पर बिठा लेते हैं और खूब प्यार करते हैं। ये देख रौनक का दोस्त शेखर चौंक गया था।
वैसे यार रौनक, ये लोग इतने भी बुरे नहीं लग रहे यार। देख, इन्होंने अभी तक मिली को जरा सी भी चोट नहीं पहुंचाई। अब तो मुझे भी लग रहा है, जब ये लोग इतने ही अच्छे हैं तो दादू और ये गाँव वाले हमें इतना डरा क्यों रहे थे? वो किस बात की चेतावनी दे रहे थे? उन लोगों की चेतावनी का क्या? इंसान तो वैसे भी नाग नागिन से अधिक जहरीले होते हैं। वैसे यहाँ चल क्या रहा है?
नागराज, आपने कहा था कि मुझे मेरे प्यार को पाने के लिए अपने प्यार की हत्या का बदला लेते हुए माँ की हत्या करनी होगी, तभी देव का पुनर्जन्म होगा। मगर ये यहाँ कैसे? ये इतना असंभव काम कैसे हुआ?
<laughs> हर असंभव काम को संभव करने के लिए ही ईश्वर ने सृष्टि में अपनी सबसे अलौकिक रचना भेजी थी, जिसे माँ कहती हैं। हाँ, तुम्हारी माँ की वजह से देव का पुनर्जन्म बरसों पहले ही हो गया था।
माँ की वजह से? मगर वो कैसे? मैं बताती हूँ रागिनी, जब तुम बरसों तक कड़ी तपस्या कर रही थी, तब उसी समय मैं अपनी जगह शिवजी की उतनी ही कड़ी तपस्या कर रही थी। मगर ये कैसे हो सकता है? मैंने जादुई पानी में हर हमले पर आपकी परछाई मेरे पीछे देखी है। मैंने तो शुरू में ही कहा था बेटा कि आँखों देखा कुछ सच नहीं होता। रागिनी को इतना हटी और दीवाना होकर तपस्या करते देख मोहिनी का दिल ही करा उठता था। वह अपने घर में जाती है और शिवलिंग के सामने विलाप करने लगती है। हे शिव जी, अगर गिनने लग जाऊँ तो वर्ष कैलेंडर कम पड़ जाए। मैं तब से आपकी भक्ति में लीन हूँ। सावन, बसंत, पतझड़, किसी दिन भी मैंने भक्ति में कोई फ़र्क नहीं किया। तो ये मेरी बेटी और मेरे परिवार की कैसी परीक्षा ले रहे हैं आप मालिक? लेकिन बस इस परीक्षा में मेरी बेटी अकेली नहीं है, मैं भी उसके साथ हूँ। और रागिनी आग के घेरे के बीच बैठकर लगातार तपस्या करने लगती है। ये देख शिवजी मोहिनी के पास आते हैं।
हे माती, और कितना इस भोले को पुकारोगी? बस भी करो अब, तुम्हारे शिव जाप से अब सारा मानसरोवर गूंज उठा है।
कांपने दीजिए भगवान, मैं बस इतना जानती हूँ कि मेरी दुनिया में आए तूफ़ान से सब कम है। हे भगवान, हे भंडारी, आप जो कष्ट देना चाहते हैं मुझे दो, मेरी रागिनी को नहीं।
कांड मेरे हाथ से हुआ है तो कर्म भी मैं ही करूँगी।
मोहिनी देवी, मैं तुम्हारी भक्ति से प्रभावित हुआ हूँ। मांगो, क्या मांगना है?
बस मेरी बेटी का खोया प्यार।
तथास्तु, चलो दिया। एक ही वर में तुमने तो नियति के लिखे को ही बदल दिया मोहिनी।
और मेरी एक परछाई जो हर वक्त मेरी बेटी की रक्षा करने के लिए उस द्वार पर खड़ी रहे।
ये भी दिया।
और जब मुझे सब दे ही दिया है तो मेरी रागनी को उस तकलीफ़ भरे अंधेरे से बाहर बुला लो शिव जी।
<laughs> अब तुम्हारा लालच बढ़ता जा रहा है मोहिनी, पर थोड़ा लालची अगर मैं बन जाऊँ तो क्या बुरा। कोई भक्त अगर इतने मन से मेरी निस्वार्थ भाव से आराधना कर रहा है तो मुझे भी इसका आनंद उठाने दो। सही समय आने पर, देव के सामने आने पर तुम्हारी रागिनी खुद इस अंधेरे से बाहर आ जाएगी। बस इंतज़ार करो।